चलिए खबरों में आगे बढ़ रहे हैं। शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन कांग्रेस किसानों, बेरोजगारी, प्रॉपर्टी आईडी, जहरीली शराब से हुई मौत, कानून व्यवस्था और प्रदेश से जुड़े अन्य मुद्दे सदन में उठा सकती है। शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन कांग्रेस सदन में क्या मुद्दे उठाने जा रही है, इस बारे में पूर्व मंत्री और कांग्रेस विधायक किरण चौधरी से खास बातचीत हुई। एसोसिएट एडिटर अनिल कुमार ने की है, आपको दिखा रहे हैं।
शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन कांग्रेस सदन में क्या मुद्दे उठाएगी, इस मेरे साथ हैं पूर्व मंत्री एवं कांग्रेस विधायक किरण चौधरी। इनसे जानते हैं कि कांग्रेस सदन में क्या मुद्दे उठाएगी।
अब क्या मुद्दे उठाएंगे अनिल जी सदन के अंदर? तीन दिन का सदन है, उसके अंदर कोई चर्चा के लिए तो कोई विषय जो है, आप जानते हो जिस तरह से ये हालात हैं, मुश्किल से एक आध कॉलिंग अटेंशन लगता है। कल एक कॉलिंग अटेंशन लगा है मेरा, वो इस पे इलिसिट स्पूरियस लिकर जो ये हुज ट्रेजेडी जो हुई है इसके ऊपर लगा है। अब हैं इतने सारे हम कॉलिंग अटेंशन मोशंस और रेजोल्यूशंस और ये शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन जो है इसका जो है मैं सारे भेजती हूँ। और आप जानते हैं कि ये चीज़ें तैयार करने में बड़ा समय लगता है, बड़ी लिखत पढ़त करनी होती है, सारा तहकीकात करके जो है उसको कंप्रेस करके 250 वर्ड्स के अंदर उसको बनाना पड़ता है। और ये ऐसे इश्यूज हैं जो पूरे haryana को इफेक्ट करते हैं और सदन ही एक ऐसा माध्यम है जिसके जरिए जो है हम लोगों की समस्याओं को उठा सकें। लेकिन बड़े दुर्भाग्य की बात है कि जिस चीज के लिए हम इलेक्ट हुए हैं वो काम हमारे को पूरा नहीं करने दिया जाता, हमारा कुछ भी जो है लगाया ही नहीं जाता। तो अब क्या तो हम चर्चा करें, क्या उसके अंदर हम बात करें? तीन दिन के अंदर जो है ये तो पूरी तरह से खाना पूर्ति है। मसलन तौर पे मैं बताऊं आपको, इतने सारे प्रश्न मैंने लगाए हैं अभी तक, पिछले कल वाले उसमें कोई जो है मेरा एक भी प्रश्न नहीं आया, ना कोई कॉलिंग अटेंशन मोशन आया। अब कल देखते हैं क्या है। कल एक कॉलिंग अटेंशन मोशन जो लगा है हूच ट्रेजेडी के ऊपर, उसके बाद जो है मैंने नौ और कॉलिंग अटेंशन मोशन लगाए हैं। एक तो लगाया है comprehensive socio economic survey in Haryana on Bihar pattern, जो ये हम बात हुई है कि ये जो है सर्वे पूरा होना चाहिए, उसके ऊपर ये क्या सरकार का मंशा क्या है, करना चाहते हैं नहीं करना चाहते। फिर undue harassment and trauma to common citizen by ये जो प्रॉपर्टी आईडी के ऊपर है जो, अब ये जो है ये सबके गले की फांस बनी हुई है, कह रहे हैं कि हम ठीक करवा रहे हैं। सच्चाई ये है आज आम आदमी जो है हर घर के अंदर त्रस्त है, उसके जो है ना प्रॉपर्टी आईडी के अंदर सारा मतलब टेढ़ा मेढ़ा काम कर रखा है और इसी तरह से फैमिली आईडी के अंदर कर रखा है। ये जहाँ भेजते हैं सारा कुछ लिखत विखत करके ले आते हैं, पर उस जो है समाधान कुछ निकल नहीं रहा। इतना बुरा हाल हो रहा है लोगों का कि लोग बहुत बुरी तरह से परेशान हैं। तो इस पे मैंने कॉलिंग अटेंशन लगाया है। दूसरा लगाया है ये इलीगल, ये जो इलिसिट लिकर जो है, ये शराब जो है किस तरह से बिक्री है, कितनी कैसे ट्रेजेडी हो रही है। फिर जो है लगाया है ये haryana कौशल रोजगार निगम, अब यह बना तो दिया है इन्होंने, इसके अंदर भी नौकरी के लिए जो है जो है क्या मापदंड क्या है क्या नहीं है, लोग त्रस्त हो रहे हैं, बच्चे बेरोजगारी का आलम है। आज haryana नंबर वन है बेरोजगारी के अंदर और ये हालात हैं। तो उसके ऊपर भाई चर्चा करो, आप बताइए कि आप किस तरह से जो आपने वायदा करा था दो करोड़ नौकरियां का हर साल, और आज दस साल हो गए हैं पूर्व, तो बीस करोड़ नौकरियां जो हैं वो कहाँ आप हमारे को दे रहे हो? खाली जुमला बनाकर आपने छोड़ दिया है। आज मैं आ, मीटिंग के लिए गई थी रास्ते में, जब मैं आ रही थी पानीपत, तो उन्होंने बताया कि ये जीटी रोड के ऊपर जो हमारे जितने ये यहाँ पे ये अपने ये ज़्यादातर जो गांव हैं, सारे के सारे बूढ़े बुजुर्ग जो हैं मेरे पास आए, उन्होंने कहा कि हमारे बच्चे तो पलायन कर गए हैं, विदेशों के अंदर जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर उनको कुछ अंधकार के अलावा कुछ नजर आ नहीं रहा। अब बूढ़े बुजुर्ग जो हैं, माता पिता, वो लोग रह गए। तो ये किस तरह का सिस्टम हम लोगों को दे रहे हैं? तो इसके ऊपर कॉलिंग अटेंशन लगाया, अब पता नहीं लगने देंगे कि नहीं। फिर कॉलिंग अटेंशन लगवाया है इक्वल पे के इक्वल वर्क इक्वल पे, भाई जो आप काम कर रहे हो उसके बराबर की तो आपको पे मिलनी चाहिए, उसके ऊपर लगाया। फिर मैंने लिखा लगाया है annulment of Haryana state employment of local candidates act, ये ट्वेंटी ट्वेंटी का जो है इन्होंने जो अनल कर दिया। तो ये uh, हमारे जो नौजवान बच्चे हैं उनके अंदर बहुत हताशा फैल चुकी है, बुरा डिस्पॉन्डेंसी आ रही है कि अब हम करेंगे क्या, क्या हमारे लिए आगे है क्या। फिर लॉ एंड ऑर्डर, आप कानून व्यवस्था का तो हालात आप देख ही रहे हो, कहीं पे डकैतियां हो रही हैं, कहीं रेप हो रहे हैं, कहीं कुछ हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है, मतलब घरों के अंदर जा जाके मार रहे हैं। व्यापारी जो है वो रात के टाइम ताला लगा के घर जाता है तो उसको ये नहीं मालूम सुरक्षित पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा। तो ये सारी चीजें हैं। फिर शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन मैंने लगाया है, ये रेजोल्यूशन दिया था इसका मैंने कि एमएसपी, जब ये किसान आंदोलन हुआ था तब ये किसान आंदोलन को जब उठाया गया था तब ये बात कही गई, तीन काले कानून जब वापस लिए थे ये बात कही गई थी कि एमएसपी को पूरा जो है वैधिक दर्जा, कानूनी दर्जा उसको दिया जाएगा। आज जो है उसको मेरे ख्याल में चार साल हो गए हैं, तीन या चार साल जो भी हैं हो गए हैं, अभी तक उसके ऊपर कोई चर्चा नहीं हुई है। तो इस पे भी मैंने जो है ये शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन लगाया है और एक रेजोल्यूशन दोनों दिया है। अब देखते हैं लगने देंगे नहीं देंगे, क्योंकि ये तो किसानों खेत की बात है और haryana जो है ये कृषि प्रधान प्रदेश है। आज जो है एमएसपी को जब तक आप वैधिक नहीं बनाओगे, उसको अनिवार्य नहीं करोगे, तब तक आप किसान का भलाई नहीं कर सकते। और ये जो आपने जो जुमले दे रखे हैं कि 2022 तक उनकी आय दुगनी करेंगे, आज के दिन तो सारी दुनिया जानती है, दुगनी की बात छोड़िए, ये तो दुगनी क्या है, ये तो आधे से भी आधी कहते हैं किसानों की आय हो गई। महंगाई का आलम है, बुरे हाल हो रहे हैं। और फिर आप जो है कम से कम haryana को, जो केंद्र ने करना है, करना ये केंद्र ने, लेकिन haryana को तो यहाँ से इसके ऊपर चर्चा करके और इसकी जो है सिफारिश केंद्र पार्लियामेंट में भेजनी चाहिए कि भाई जल्द से जल्द करो, लेकिन ये करने के लिए तैयार नहीं।
ये थी मेरे साथ पूर्व मंत्री एवं कांग्रेस विधायक किरण चौधरी। इन्होंने बताया कि कांग्रेस शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन सदन में क्या मुद्दे उठाएगी। अनिल कुमार, total news.